किसान भाईयों, सफल उत्पादन का पहला कदम बीजो उप्चार जो हमें इंडोफिल के स्प्रिंट के साथ करना है धाई ग्रम प्लती किलो सोयाबीन के बीज में स्प्रिंट का उप्योग करें और इंडोफिल के इस विश्विस्तरी उत्पाद से बहतरीन परिणाम प्राप्त करें बीज और भूमी जनित फफूंदियों से सोयाबीन और अन्य फसलों को दे सुरक्षा इंडोफिल का स्प्रिंट सफलता की ओर आपका पहला कदम जो आपको आने वाली सोयाबीन और अन्य फसलों के रोगों से बहतर सुरक्षा दे बीजों का तेजी से अंकुरन करे और एक साथ तीवर फसल की रधी करे इंडोफिल का स्प्रिंट इतना ही नहीं स्प्रिंट बीज और जड़ सडन को भी बचाता है किसान भाईयों वो आई के समय स्प्रिंट धाई ग्राम प्रती की लो बीज में जरूर इस्तमाल करें और भरपूर पैदावार लें स्प्रिंट के बाद घर्पतवार हमारी फसल पर वार ना कर सके इसके लिए चोड़ी पत्ती के घर्पतवार के लिए पासपोर्ट और सकरी पत्ती के घर्पतवार के लिए सोसाइटी का इस्तमाल करें पासपोर्ट 15-20 दिन में 400 ml प्रती एकड और सोसाइटी 20-25 दिनों में 200 ml प्रती एकड इस्तमाल कर खर्पतवार से हमें फसल बचाना है और अधिक उत्पादन पाना है किसान भाईयों 15-20 दिनों में फसल को बचपन में जटका बुखार और अन्य रोगों से सुरक्षा देने के लिए इंडोफिल का Z78 500 ग्राम प्रती एकड जरूर उप्योग करें याद रखें Z78 आपकी फसल को बुखार मुक्त स्वस्थ बचपन देगा 35-45 दिन की अवस्था में इंडोफिल का जादू यूत्पाद अवतार का उप्योग 500 ग्राम प्रती एकड करना है और फसल को फफूंद जनित और धबा रोग से बचाना है अवतार का दूसरा छड़काव आपको भूलना नहीं है 45-60 दिनों में 500 ग्राम प्रती एकड की मातरा से छड़काव कर हम फफूंद जनित रोग, पत्ता धबा रोग, फल और तना गलन जैसी बिमारियों से भी बच सकते हैं किसान भाईयों, इंडो फिल के विश्विस्तरी उत्पाद का साथी, इंडो फिल का सपना हर किसान हो अपना